अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब? Food canteen के साथ मैं हूं आपकी दोस्त। आज हम बनाने जा रहे हैं ग्लोइंग स्किन के लिए। इसका जल्द ही रिज़ल्ट आता है और आप इसको ज़रूर ट्राई करें। बहुत से लोगों का डीएम आया कि हमें ग्लोइंग स्किन के लिए भी कुछ बताएं, तो आज हम उसके लिए आपको एक home remedy बनाने जा रहे हैं। ये जो home remedy है ये घर की कुछ चीज़ों से बनेगी और ये आपने वीक में थ्राइस यूज़ करनी है, यानी कि हफ्ते में तीन दिन इस्तेमाल करनी है। एक दिन आप यूज़ करें और एक दिन स्किप करें और इसका रिज़ल्ट आपको वन वीक में ही पता लग जाएगा। तो आए अब हम देखते हैं इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए। जैसा कि आप देख रहे हैं इसके लिए हमने ये कुछ मटेरियल लिया है, जो कि सबसे पहले है ऑरेंज। ऑरेंज हमें एज आ सीज़न मिलता है, लेकिन अगर आपके पास फ्रेश ऑरेंज नहीं है तो आप उसके लिए जो है हमने ये ऑरेंज के जो है छिलके वगैरह इनको ड्राई किया है। ड्राई करके इसका हमने ये एक पाउडर सा बना लिया है। आउट सीज़न आप इसको यूज़ कर सकते हैं और इन सीज़न आप जो है वो ऑरेंज का ऑरेंज को फ्रेश ऑरेंज लेंगे। तो इस सबसे पहले हम उसके साथ हम लेंगे एलोवेरा जेल, जो कि हमने बाज़ार की एलोवेरा जेल भी आप यूज़ कर सकते हैं और आप चाहें तो आप फ्रेश प्लांट से जो है उसके एलोवेरा जेल भी निकाल सकते हैं। और साथ हम यूज़ करेंगे कॉर्नफ्लोर, जो कि आम दुकान किसी भी दुकान से आपको पैकेट मिल जाएगा। और साथ हम थोड़ी सी ले रहे हैं फटकरी पाउडर, जो फटकरी आम आपको जनरल स्टोर पंसार की दुकान जो होती है वहाँ से मिल जाएगी और उसको भी हमने पीस के इसका पाउडर बना लिया है। फटकरी हमारी और भी काफ़ी चीज़ों के लिए यूज़ होती है, तो आप इसको वैसे भी हर चीज़ में यूज़ किया करें। तो जी आ, अब हम आपको इसकी रेमेडी बनाने का तरीका बताने जा रहे हैं। आप इसकी जो है मिकदार को बराबर इक्वल रख के जितनी हम बताएं उतनी यूज़ करें और इसको ज़रूर अप्लाई करें। और जो न्यू व्यूवर्स हैं काइंडली वो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और आपको हमारी ये रेमेडी कैसी लगी इसको शेयर भी करें और कमेंट सेक्शन में हमें बताएं भी। तो जी व्यूवर्स, ये बनाने के लिए ग्लोइंग स्किन के लिए सबसे पहले हमने ये ऑरेंज को ऐसे दबा कर इसका juice ले लेना है। तकरीबन एक से दो चम्मच आप इसका juice ले लें। ये देखें जैसे ये दबा के हम इसका juice ले रहे हैं।
जी, जैसा कि हमने इसका जो टू टेबल स्पून है जूस लेंगे। अगर आपके पास ऑरेंज नहीं है तो मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ, हम इसके ड्राई करके इसके जो पेस्ट बनाएँगे, जो हम इसके छिलके हमारे पास ड्राई करके उनका एक पाउडर बनाएँगे, हम वो भी यूज़ कर सकते हैं। जी, जैसा कि आप देख रहे हैं, हमने ये जो है लेमन जूस इसका ऑरेंज जूस ले लिया। आप इसकी जगह लेमन जूस नहीं यूज़ कर सकते, ऑरेंज जूस ही लेंगे। अब इसके अंदर हम एलोवेरा जेल डाल रहे हैं, एक स्पून, और ये second spoon. Two spoon, two table spoon हमने ऑरेंज जूस लिया और टू टेबल स्पून ही हमने एलोवेरा जेल ली। अब हम इसके अंदर डाल रहे हैं थोड़ी सी फटकरी पाउडर। इसको अच्छे से ये देखें, हम इसको मिक्स कर लेंगे। अगर आप लेमन जूस की जगह जो है इसके ड्राई पाउडर यूज़, उसके ऑरेंज जूस की जगह अगर आप उसके ड्राई पाउडर यूज़ कर रहे हैं तो आप इसको इसके अंदर थोड़ा सा आप दूध डाल सकते हैं, एक चम्मच। अब हम इसके अंदर ये देखिए कॉर्नफ्लोर ऐड करने लगे हैं। जी, अच्छे से कॉर्नफ्लोर इसके अंदर ऐड करके हम इसको अच्छे से जो है वो मिक्स करके एक हार्ड सी पेस्ट बना लेंगे। ज़्यादा हार्ड पेस्ट भी नहीं बनाएंगे और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं बनाएंगे। ये जो home remedy है ये हर स्किन के लिए इक्वल है, चाहे आपकी ड्राई स्किन हो ऑयली हो। इसको अच्छे से हम कर लेंगे। अगर तो आप इसके अंदर ड्राई ऑरेंज के वो पाउडर यूज़ करेंगे तो ये थोड़ी हमारी थिक बनेगी, जिसके लिए हम थोड़ा सा दूध डालेंगे। और अगर हम इसके अंदर इसका जूस यूज़ करेंगे तो ये लिक्विड बनेगी। जी देखें, थोड़ा सा हम इसके अंदर पाउडर भी डालते हैं ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए। जी देख रहे हैं आप इसकी कि ये थोड़ी हार्ड हो रही है। इसको हम अच्छे से मिक्स करके स्किन पर अप्लाई। व्यूअर्स, जैसे कि आप देख रहे हैं ये मिक्स हो चुका है, लेकिन ये बहुत लिक्विड है तो ये हमारे फेस पे अप्लाई नहीं हो सकेगा। तो इसके लिए अगर आपका ज़्यादा लिक्विड है तो आप इसके अंदर एक से डेढ़ टेबल स्पून जो है वो बेसन की डाल लें। बेसन भी जो है वो हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। तो आप इसको डाल के ये देखेंगे थिक हो गया है। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे तो ये थिक हो जाएगी और इसके बाद ये अप्लाई करने में हमें ईजी रहेगा।
जी, जैसे कि आप देख रहे हैं हमारा जो ये मिक्सचर है ये रेडी है। अब हम इसको अप्लाई करेंगे और इसको ड्राई होने के बाद हम जो है वॉश कर लेंगे। ठंडे पानी से आप इसको वॉश करें, गर्म पानी मत यूज़ कीजिएगा। जो न्यू व्यूवर्स हैं काइंडली वो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना ना भूलें। जी, अब जैसे कि आप देख रहे हैं ये हार्ड हो चुका है। अब ये हमारी स्किन पे अप्लाई इजीली हो जाएगा। तो जी ये देखिए हम आपको अप्लाई करके दिखाते हैं। ब्रश के साथ सिंपल आपने इसको ऐसे अप्लाई करना है। देखिए सिंपल इसको आपने अप्लाई करना है और ड्राई होने के बाद आपने इसको अच्छे से वॉश कर लेना है ठंडे पानी के साथ। और ये वीक में थ्री डेज आपने यूज़ करना है। वीक में थ्री डेज आप इसको यूज़ करें, एक दिन स्किप करें और एक दिन इसको यूज़ करें और आप जो है बिल्कुल जो मॉडल्स वगैरह का रिज़ल्ट आता है वैसा ही आपका रिज़ल्ट आएगा। और इसके बाद आपको बाज़ार जाके फेशियल करवाने की ज़रूरत नहीं रहेगी। आप इसको हाथों पे और पाँव पे अप्लाई करें और pedicure medicure का खर्चा बचाएं। कुछ चंद चीज़ों के साथ आप घर में ही pedicure medicure और ग्लोइंग स्किन ला सकते हैं। अक्सर लोगों ने कहा है कि जो है हमारे सर्दियों में हाथ और पाँव काले हो जाते हैं और वो स्किन का कलर ठीक नहीं रहता, तो उसके लिए उसके लिए ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें, ये home remedy, ताकि आपको विंटर में जो है वो ग्लोइंग स्किन मिले। तो न्यू रेसिपी के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखें और love Food canteen को ऐसे ही सपोर्ट करते रहें। अल्लाह हाफ़िज़।